अश्कार दोस्तों मैं हूँ आपका सुमित तरंपेदी। जन्मय पताने जा रहा हूँ defensive होग हो आपको antibiotic और antibiotics drug के भारे तो बात करते हैं anti-bietic और antibacterial drug के बारे में सबसे पहले इनकी definition जानते हैं तो anti-bacterial drug होती है such drug kill the bacteria and protect us bacteria growth सीधी सी बात है अगर bacteria हमारे वडी के अंदर पहुँच जाता है तो कोई infection cause करता है तो antibiotic वो drug होती है जो उसे kill करती है या फिर उसकी जो growth होती है उस growth को रोक देती है एक तरह से रोक थाम कर देती है दूसरे सब्दों में हम समझना चाहें तो antibiotic ऐसी drug होती है बहुँ powerful medicine होती है जो fight करती है bacterial infection से या सीधी सी बात है कोई भी dangerous वीमारी हमारे अंदर body में bacterial infection के through होती है तो उसको antibacterial जो drug होती है वो रोक देती है अगर time तक ली जाए एक time तक ली जाए तो आपको बचा सकती है किसी भी dangerous वीमारी से अब classification की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले आता है chemical classification second is according to mode of action third is according to spectrum of activity और fourth is according to site of action तो दोस्तों मैं आज आपको chemical classification का चार्ट जो आपको बताने जा रहा हूँ chemical classification 16 टाइप से किया जाता है antibiotic का वो आपको मैं बताऊंगा और उसमें example भी लिखे हुए हैं तो आप उसका skin sort भी ले सकते हैं और उसके बाद मैं आपको एक एक करके mode of action भी बताऊंगा अगली कुछ वीडियो में तो उसे आप ज्यान से देखिए और एंटी वैक्टीरियल ड्रग का जो हमारी लाइफ में यूज है उससे समझे तो दोस्तों सबसे पहले आती है इसमें क्लासिफिकेशन की सबसे पहले नंबर की जो कैटेगरी है वह सल्फोनमाइट सेकेंड डाई अमीनो पारेमिडीन्स थाइज क्यूनूलोंस फोर्थ बीटा लेक्टम और बीटा लेक्टम के अंदर ही आते हैं बीटा लेक्टम इनिवीटर जिन्हें हमारा जो सल्वेक्टम ह यह बीटा लेक्टम जो एंटिवाइटिक हैं उनके साथ कॉंबिनेशन में आते हैं हमेशा तो इन्हें हम बीटा लेक्टम इनिवेटर भी बोलते हैं 5th is tetracycline, 6th is nitrobenzene derivative, 7th is aminoglycoside, 8th is macrolides, 9th is lincosamide, 10th is glycopeptides, 11th is oxyzolydenone, 12th is polypeptides, 13th is nitrofenone derivative, 14th is nitro imidazole, 15 nicotinic acid derivative, 16 other तो यह 16 टाइप का classification किया जाता है, chemical classification में यह category में divide किया जाता है तो आप जैसे देख रहा होगा सलपूनामाइट के आगे जो ड्रग लिखी हुई है, वो सलफाडाइजीन है, रैपसोने, यह example हैं उन ड्रग के जो इन category के अंदर आते हैं अब दोस्तों मैं बारी बारी से इनका mode of action अगली कुछ वीडियो में दूँगा, तो मेरी चैनल पर आप लोग बने रहे हैं इस जो चार्ट है, इसका स्कीन सॉट ले सकते हैं और आप केडी तरपाठी जो बुक है, उसकी मदद ले सकते हैं, क्लासिफिकेशन की एक केडी तरपाठी की बुक आती है, वो बहुत ही सॉट होती है, और 100 से 150 तक आ जाती है बुक, और अगर आप इनके मोड अफ एक्षन पढ़ना चाहते हैं, तो मोड अफ एक्षन के लिए, एसके चौधरी की बुक है, फार्मा को लॉजिक की, वो बैस्ट वुक है, तो फार्मा स्टुडेंट के लिए ये बैस्ट वुक रहेगी, केडी तरपाठी की, अगर क्लासिफिक आप ड्रक का चाहते हैं, तो उससे पढ़िए, और मोड अफ एक्षन आप अपनी लेंग्वेज में पढ़ना चाहते हैं, तो एसके चौधरी से पढ़िए, तो थैंकि दोस्तों, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्काइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्काइब करिए, और बने रही है मेरे चैनल पर अगली कुछ इंट्रेस्टेड जो वीडियो है, वो देखने के लिए, सुनने के लिए प्लीज सब्काइब